हेलो बच्चों, मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूं आपके लिए आज, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि ये 2024 में जो JEE होने वाला है क्या ये टफ होगा, ठीक है ना, और इसमें जो कंपटीशन होने वाला है क्या वो टफ होगा, मतलब आपके लिए मुश्किलें बढ़ेंगी, क्या होगा, मेरिट कैसी होगी, वो चीजें मैं आपको एक एक चीज प्रूफ के साथ समझाऊंगा यहां पे, ठीक है। कैसे देखो बच्चों, क्या होना है इस साल यानी कि 2023 में 2023 में जो एडवांस हुआ है, इसमें हमने उम्मीदें बहुत बड़ी बड़ी लगा ली थी और बाद में बच्चों के बहुत दिल टूटे हैं, ठीक है ना। मार्क्स काफी अच्छे आए हैं बट रैंक अच्छी नहीं आई, ठीक है ना। मार्क्स अच्छे आए, उनसे लगा कि रैंक बहुत अच्छी आएगी, बट रैंक उतनी अच्छी नहीं आई। कम से कम 20% मार्क्स डिप हुए हैं। कहने का मतलब अगर 120 नंबर पे जो रैंक आ रही थी अब वो 140 पे आ रही है। जो 100 नंबर पे रैंक आ रही थी वो अब 120 नंबर पे आ रही है, ठीक है ना, इस साल, ठीक है। तो बच्चों इस चीज से पता चलता है कि कंपटीशन बढ़ रहा है, जबकि अगर आप देखो तो पेपर अच्छा था, इतना आसान भी नहीं था, अच्छा पेपर था, और कट ऑफ बहुत हाई गई है, एक्सपेक्टेशन से ज्यादा हाई गई है। अगर एक्सपेक्टेड वैल्यू पे कट ऑफ जाती तो हम कह देते ठीक है भाई फैक्टर ऐसा कि पेपर आसान था इसलिए इतनी चली, लेकिन एक्सपेक्टेशन से भी ज्यादा हाई गई है। इसका मतलब यह है कि कंपटीशन बढ़ रहा है, धीरे धीरे कंपटीशन बढ़ रहा है, ठीक है बच्चों। तो यह बहुत जरूरी है समझना कि यह कंपटीशन किस डायरेक्शन में और क्यों जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर मैंने आपको दे दिया, कंपटीशन बढ़ रहा है, आपके लिए सेलेक्ट होना टफ हो जाएगा। मार्क्स लाने की बात नहीं कर रहा हूं मैं, मार्क्स हो सकता है ज्यादा आए, बट सेलेक्ट होना और बेटर ब्रांच लेना, बेटर आईआईटी लेना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अवेयरनेस ज्यादा आ रही है अब। वो कैसे पता चलता है? वो यहां से पता चलता है, ठीक है ना। विद फैक्ट ही बता रहा हूं मैं आपको। More students give JEE main exam in 2023। 11 lakh students ने एग्जाम दिया है। पिछले साल 9 लाख के आसपास थे, अब उससे सीधे सीधे 11 लाख हो गए हैं। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब यह है कि वो स्टूडेंट जो पहले सोचते थे कि यार हमारा नहीं हो पाएगा ना हम तैयारी कर पाएंगे, वो भी अब सोचने लग गए हैं कि मेरा तो हो जाएगा, मैं पढ़ लूंगा, मैं तैयारी कर रहा हूं तो मुझे देना चाहिए।
ठीक है ना। कह सकते हो आपके एजुकेशन जो है बड़े अच्छे से पहुंच गई है, सब जगह पहुंच रही है। मोबाइल से पढ़ रहे हैं बच्चे, क्लासें कर रहे हैं, प्रॉपर क्लास कर रहे हैं, यूट्यूब से पढ़ रहे हैं। यानी कि पहले जो बच्चा सोचता था कि मैं तैयारी कैसे करूं, छोड़ो मैं एग्जाम नहीं दूंगा, अब वो भी तैयारी कर रहा है और एग्जाम दे रहा है। इस वजह से 2 लाख स्टूडेंट बढ़ गए हैं नेक्स्ट ईयर, और ये चीज बढ़ेगी, कम नहीं होगी अब। <coughs> ठीक है, इसके पीछे जो रीजन है वो आप सबको अच्छे से क्लियर है। सेकंड पॉइंट देखो, around 1.9 lakh student registered for JEE Advance 2023। ऐसा ही नहीं है कि फॉर्म बहुत लोगों ने भर दिया, एग्जाम भी बहुत ज्यादा लोगों ने दिया। पिछली बार 1.6 था, ये 1.6 से 1.9 हो गया है। समझ रहे हो इस डिफरेंस को? पहली बार इतने ज्यादा स्टूडेंट्स अपीयर हुए हैं जिन्होंने दिया है, यानी कि ये वाला जो इंक्रीमेंट है ये ट्रू इंक्रीमेंट है, रियल इंक्रीमेंट है, ये ऐसे ही नहीं है डेटा में ज्यादा बच्चों ने भरा है और ज्यादा ने दिया भी है। ठीक है, अब कट ऑफ, तीसरा साइन है cut off. Cut off very high, high नहीं लिखा मैंने, वेरी लिखा है, very high. Last year cut off कितनी थी? 55। इस साल कितनी है? 86। बेटा 31 मार्क्स का जो डिफरेंस है ना, वो पेपर आसान होने से नहीं हो सकता। पेपर आसान होने से ज्यादा से ज्यादा 10-15 नंबर का इंक्रीमेंट हो सकता है, लेकिन 31 मार्क्स का डिफरेंस है, जो कि अवेयरनेस और जो क्राउड दे रहा है उसके अच्छे होने की वजह से होता है। ठीक है ना। तो बच्चों मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि पूरे दिलो जान से पढ़ना शुरू कर दो, अच्छे से पढ़ना शुरू कर दो। जो रेगुलर और अच्छा पढ़ने वाले स्टूडेंट होंगे वो हमेशा सेलेक्ट होते ही हैं और बहुत अच्छी रैंक के साथ सेलेक्ट होते हैं। ठीक है ना। तो बच्चों इस वीडियो का टारगेट आपको आगाह करना था कि भाई जो कंपटीशन है थोड़ा सा अच्छा होने वाला है। ठीक है ना। एक चीज और बता देता हूं मैं इसके साथ साथ आपको, आप ये देखो, इस साल जो 500 रैंक है 66% पे आ रही है और 54 पे आई थी लास्ट ईयर और 65 पे आई थी 2021 में, जबकि 2021 से अच्छा पेपर था ये। 2021 से अगर कंपेयर करें तो उससे अच्छा बेटर टफनेस लेवल में थोड़ा सा ऊपर ही था, नीचे नहीं था, उससे अच्छा पेपर था। पता कहां से चलता है? यहां से पता चलता है। 2021 में 32% अगर मार्क्स थे आपके, 32% मार्क्स थे, तो आपकी 10,000 रैंक आ रही थी। इस बार अगर 31% मार्क्स है ना तो आपकी 15,000 रैंक आ रही है। इस डिफरेंस को देख पा रहे हो आप?
ये देख पा रहे भाई, टॉपर्स में डिफरेंस ज्यादा पता नहीं चलता, जो एवरेज जनता है उसमें पता चलता है कि कहां डिफरेंस आ गया। जितने मार्क्स पे पहले 10,000 रैंक थी, ऑलमोस्ट उतने मार्क्स पे इस बार 15,000 रैंक है। तो ये खिसक रहा है डेवलपमेंट की तरफ, ठीक है। तो बच्चों ये सबसे बड़े साइन, इसमें आप देखो कोई भी नंबर इसी का ज्यादा है, इसका कम है, इसी का ज्यादा है, इसका कम है। अगर 2021 से कंपेयर करें, ये तो चलो थोड़ा पेपर टफ आ गया था इस वजह से ऐसा है, इससे कंपेयर करेंगे तो बहुत डर जाओगे, लेकिन उससे कंपेयर कर रहे हैं हम 2021 से। तो बच्चों पेपर का लेवल, ठीक है ना, अच्छा भी होगा, आपके मार्क्स भी बहुत आएंगे, पर कंपटीशन बढ़ चुका है, थोड़ा सा टफ हो गया। इसलिए बच्चों पूरे दिलो जान से लग जाओ, मेहनत कभी खाली नहीं जाती, जितना मेहनत से पढ़ोगे उतना आसान हो जाएगा सिलेक्शन लेना, ठीक है बच्चों। I am always with you, thank you, bye bye.